दोस्तों आज हम आपको ऐसे इंसान के बारे में बताने वाले हैं जिस इंसान ने अपने मैनत से फिल्म जगत के साथ साथ राजनीदी में अपने नाम का डंका बजाया है हम बात कर रहे हैं भारतिय फिल्म इंडस्ट्री के अभिनेता राज बबबर जी के बारे में जिन्होंने कई फिल्मों में काम करके उन फिल्मों को सूपर हिट करवाया है जब वो फिल्मों में काम करते थे तो वो पूरी महनत से अभिने करते थे उनके पिता का नाम कुशल कुमार बबर और माता का नाम शोभा बबर था राज ने आगरा से अपनी पढ़ाई पूरी की और फिल्म जगत की तयारी उन्होंने दिल्ली से की थी राज बबर ने कई फिल्मों में अभिने किया और वो फिल्म सूपर हिट रही राज बबर ने फिल्मी जगत में नायक और खलनायक दोनों ही रूप में अभिने किया है उनकी कुछ फिल्में जो फिल्म जगत में सूपर हिट रही जैसे कि 1982 में निकाव फिल्म में उन्होंने अभिने किया और वो फिल्म सूपर हिट रही 1984 में जीने नहीं दूगा पिल्म में अभिने किया था और उस फिल्म में राज बबर के साथ धर्मिंद्रा और शत्रुगन सिनहा जैसे एक्टर भी काम कर रहे थे और वो फिल्म सूपर हिट हो गई 1985 में एतबार फिल्म में अभिने किया और वो फिल्म भी सूपर हिट रही 1987 में संसार नामक फिल्म में अभिने किया और वो भी सूपर हिट रही राज बबर की दो शादी हुई थी उनकी पहली पतनी का नाम नादीरा बबर है और उनसे उनको दो बच्चे हैं आर्य बबर और जूही बबर, राज बबर की दूसरी शादी स्मिता पाटिल से हुई। स्मिता पाटिल जी के द्वारा उनका एक बेटा है प्रतिक बबर। राज बबर ने स्मिता पाटिल जी से प्रेम किया और उनसे शादी करने के लिए अपना घर तक छोड़ दिया था। फिल्म जगत के साथ साथ उन्होंने राजनीती में भी अपना नाम का डंका बजाया है। 1989 में उन्होंने अपने राजनीती करियर की शुरुआत की। वो जन्तादल के साथ जुड़ गए और चुनाओं में कई रेलिया की और उन रेलियों में भाशन दिया। और जन्ता की सेवा करने का वादा किया। और वहां से अपनी राजनीती करियर की शुरुआत की और इससे कुछ समय बाद वो समाजवादी पार्टी से जुड़े और सांसत चुने गए। 1984 से 1999 तक वो राजसवा सांसत थे फिर राज बबर्जी समाजवादी पार्टी को छोड़ कर कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। कि वो राजनीती में आकर हर वर्ग के लोगों की सहायता करे और जन्ता भी उनको काफी पसंद करती है।